ज्यादातर मसीह दासता और विजय के आधे रास्ते में अटक जाते हैं। यीशु हमारे लिए किसी भी उस चीज के आधे में पहुंचने के लिए नहीं मरे जो वे प्रदान करते हैं। वो चाहते हैं कि हम पूरी तरह मंजिल पाएं। क्या कभी आपको लगता है कि शायद आप कहीं बीच में ही फंसे हुए हैं? आप अवश्य वहां तो वापस नहीं जाना चाहेंगे जहां से आप निकल कर आए हैं, पर आपको पूरा यकीन नहीं है कि आप अंत तक पूरा रास्ता तय कर पाएंगे। मैं ऐसा महसूस करती थी, ये ऐसे था जैसे मेरे प्रभु तूने मेरे लिए बहुत किया है कि मैं कभी वापस न लौटूं, पर मुझे नहीं लगता मैं इंतजार करती रह सकती हूं रास्ता पूरा करने का। यीशु ने बहुत ही तेज धार शब्द कहे हैं प्रकाशित वाक्य में इन नीम गर्म लोगों के लिए। उन्होंने कहा है, भला होता कि तू ठंडा या गर्म होता, इसलिए कि तू गुनगुना है और न ठंडा है न गर्म, मैं तुझे अपने मुंह में से उगलने पर तैयार हूं। मेरे ख्याल से इसका मतलब ये नहीं कि गुनगुने लोग अपना उद्धार खो देते हैं, पर मेरे ख्याल से इसका मतलब है कि गुनगुने लोग परमेश्वर को नापसंद हैं। जब हम गर्म होते हैं पूरी तरह उनके लिए जोश में और उन वालों के लिए जिनका परमेश्वर से संबंध है। मैं हाल ही में बहुत ही पुस्तकें पढ़ चुकी हूँ, बहुत पसंद है मुझे कुछ पुस्तकें। मैं बहुत प्रभावित हुई कि आत्मा से भरे जीवन का पहला संकेत होता है उत्साह। मुझे बहुत पसंद आया और हमें उत्साहित रहना है आत्मिक सिद्धता के बारे में, हमें उत्साहित रहना है परमेश्वर में बढ़ने के बारे में, हमें स्वयं में मर जाने के बारे में भी उत्साहित रहना है, क्योंकि हर बार जब हम स्वयं में मरते हैं हम थोड़ा और आजाद महसूस करते हैं और हम परमेश्वर की महिमा करते हैं। थोड़ी और आज्ञाकारिता के बारे में उत्साहित रहें, आहें न भरें जब प्रभु सेवक कहें। मैं आज आपको आत्मनियंत्रण के बारे में सिखाने वाली हूँ। ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिए, हमें कहना चाहिए बढ़िया, अद्भुत। मैं उसके विषय में उत्साहित हूं। बाइबल में लिखा है प्रकाशित वाक्य में, तब भी जब परमेश्वर भी हमें सुधार रहे हो और हमें ताड़ना दे रहे हो, हमें इसके विषय में उत्साहित होना चाहिए। इससे बुरी हालत और क्या हो सकती है कि आप धोखे में रहें, सोचते हुए कि हर एक दूसरा समस्या है, जबकि असल में ये हम हैं। यीशु की कमी ये मंशा नहीं रख रही कि हम उस सर्वोत्तम का आधा ही पाएं। इब्रानियों छह सात पर हम मजबूती से और निष्ठापूर्वक फिर से कहूँगी, पर हम मजबूती से और निष्ठापूर्वक इच्छा करते हैं कि तुम वही निष्ठा और विश्वास पात्रता दिखाओ पूरी तरह से। मैं पूरी तरह से निभाऊँगा। जानते और आनंद लेने पूरी सुनिश्चितता और विकसित करके उस आशा के अंत तक। तो वो कह रहे हैं, यदि आप सचमुच जानना चाहते हैं, यदि आप परमेश्वर की प्रतिज्ञाओं को गौर से जानना चाहते हैं, यदि आप सचमुच उन प्रतिज्ञाओं को अपने जीवन में अनुभव करना चाहते हैं, फिर आपको इसमें पूरी तरह उतर जाना होगा परमेश्वर के साथ। खैर, लोगों को क्या दूर रखता है इस तरह पूरी तरह जाने से? खैर, हम अक्सर काफी ठीक-ठाक रहते हैं जब तक कि ये महँगा नहीं पड़ता, जब तक ये चोट नहीं पहुंचाता, जब तक कि ये सुविधाजनक नहीं रहता, जब तक शायद हम अकेले नहीं रह जाते जो उस मार्ग पर चलने की कोशिश कर रहा है और अकेलापन लगने लगे, और फिर हम मुड़ते हैं और दूसरी दिशा में चले जाते हैं। किसी ऐसी जगह न रह जाएँ जो असल में सर्वोत्तम जगह नहीं है, क्योंकि आगे जाना आरामदेह बिल्कुल भी नहीं है। चलो देखते हैं उत्पत्ति ग्यारह इकतीस। इसने मेरा ध्यान खींचा बहुत साल पहले और ये मुझे एक सबक सिखाता है। पता है, हम इब्राहिम के बारे में बहुत सोचते हैं और कैसे परमेश्वर ने, मैं नहीं मानती कि वो पहला मनुष्य था जिसने परमेश्वर से वाचा बांधने का प्रस्ताव रखा था। मेरे ख्याल से परमेश्वर बस ढूंढ रहे थे किसी को कोई भी पूरी तरह निभाए। वचन इकतीस, तेरा अपने पुत्र अब्राम और अपने पोते लूत जो हारान का पुत्र था और अपनी बहू सारा जो उसके पुत्र अब्राम की पत्नी थी, इन सबों को लेकर फसदियों के देश उस नगर से निकलकर कनान देश जाने को चला, पर हारान नामक देश में जाकर वहीं रहने लगा। अफसोस है, अफसोस है। मैं नहीं जानती कि आप जानते हैं या नहीं, पर यह छोटा सा सच कि कहीं उन्होंने हिम्मत हार दी। वो कहीं जाने के रास्ते पर थे, पर जब वो उस दूसरी जगह पहुँचे, शायद वो थक गए हों, शायद यात्रा में काफी देर लगी हो उनके अंदाजे से, शायद कुछ लोगों ने पीछे ही साथ छोड़ दिया हो और वो नहीं चाहते थे कि वही एकमात्र रह जाए जो आगे बढ़ते रहे और दाम चुकाए पूरी तरह से। किसी को क्या पता था क्या मजबूर करता है हार मानने को। काश कि मुझे पता होता वो बात क्या है जो खुद लोगों को रोकती है आगे बढ़ने से और वो पीछे रह जाते हैं, जबकि परमेश्वर चाहते हैं कि वो पूरी तरह आगे बढ़े और हम किसी वजह से पीछे रह जाते हैं जो परमेश्वर को बहुत दुखी करता है। काश मैं आपको बता सकती कि वो छोटा सा जादू का बटन कहाँ है, वो छोटी सी जगह कहाँ है।
और काश कोई भी जो इससे वंचित मैं उसमें ये लगा सकती। पर यह कुछ ऐसा है जो आपके अंदर है, जिसे केवल आप ही ढूंढ सकते हैं अपने और परमेश्वर के साथ, और केवल आप ही फैसला कर सकते हैं। इसलिए बाइबल में लिखा है कि मैं तुम में से हर एक आगे रखता हूं जीवन और मृत्यु, अब तुम चुनो। कल रात को कहानी मैंने आपको बताई थी अपने और अपने भाई के बारे में। हम दोनों ने एक ही स्तर की शिक्षा पाई, हम दोनों एक ही घर में पले बड़े। मेरी परिस्थितियां वास्तव में उसे कहीं ज्यादा बदतर थी, वो कभी न कर सका या न उसने किया वो पक्का इरादा, जबकि मैंने किया क्योंकि मैं एक विशेष मसला थी, क्योंकि परमेश्वर की प्रतिज्ञाएं उस हर एक के लिए है जो ये करेगा। और अगर मैं आपको ये यकीन नहीं दिला सकी तो फिर आप कभी भी विजय नहीं पाएंगे, क्योंकि अगर आप सोचते हैं कि ये हर एक के लिए सिवाय आपके, फिर आप वो नहीं कर पाएंगे जो परमेश्वर चाहते हैं कि आप करें। आधे रास्ते में गुलामी और विजय के बीच लंगड़ाते हुए, बाकी उन सब की ओर देखते हुए जो कामयाब हुए। हम परमेश्वर का आदर करते हैं मसीह में संपूर्ण सिद्धता की ओर जाते हुए, चाहे आप ऐसे स्वयं के लिए न भी करना चाहिए, उसके लिए करें। हम परमेश्वर का आदर करते हैं पूरी तरह, पूरे रास्ते जाकर। रोमियो आठ उनतीस में लिखा है, क्योंकि जिन्हें उसने पहले से जान लिया उन्हें पहले से ठहराया भी है कि उसके पुत्र के स्वयं रूप में हो। आप जानते हैं कि बाइबल हमें मिट्टी कहती है और परमेश्वर है कुम्हार। और अगर मैं मिट्टी का छोटा सा ढेर हूं, मेरे साथ इस वक्त क्या हो रहा है वो बहुत आरामदेह नहीं है। मेरा आकार बदला जा रहा है, मेरी आकृति बदली जा रही है, मेरे ख्याल से मुझे ये अच्छा नहीं लगता और ये बहुत पीड़ादायी। पर हम कहेंगे कि ये मसीह का स्वरूप है। उन्होंने मुझे जीसस कुकी कटर बनाना चाहा, पर ये इससे भी बदतर लगता है, इसलिए वस्त्र लो। मसीह आते हैं और कहते हैं, तुम ठहराए गए हो, तुम ठहराए गए हो मेरे स्वरूप में ढलने को। तुम ठहराए गए हो कि तुम्हारा चरित्र रूपांतरित हो ताकि तुम मेरी तरह हो सको और वो चाहो जो मैं चाहता हूं, वैसा व्यवहार करो जैसा मैं करता हूं, जैसे मैं सोचता हूं और महसूस करो जैसे मैं करता हूं। ये तुम्हारा भाग्य। और आप जानते हैं कि जब कोई चीज आपका भाग्य हो, मुझे परवाह नहीं है, आप कुछ भी करते हो, आप इसके बिना किसी भी खुशी को हासिल नहीं कर सकते। या तो आप करेंगे और या मैं करूंगी। आप सोचते हैं आप खुश होंगे अगर आपको अपनी मर्जी करनी मिल जाए। आप खुश नहीं होंगे यदि आपको अपनी मर्जी करनी मिले। <laughs> ये बस काम नहीं करेगा। परमेश्वर हमसे होशियार हैं और उनकी धारणा हमसे बेहतर है। तो चलो तो चलो कहें, मैं इस मुकाम तक आ जाती हूँ जहाँ कहती हूँ हाँ प्रभु, हाँ शायद उस उच्च आत्मिक क्षण में जहाँ मैंने कभी-कभी गाते हुए सुना, मुझे ये महसूस हो रहा है ये वहाँ इस वक्त। तो हमारे पास वो समय जब हम कहते हैं हाँ प्रभु मुझे वो बनाए जो आप मुझे बनाना चाहते हैं, इसलिए thank you. अब इससे केवल एक ही समस्या है, इसमें मैं बहुत ज्यादा हूं। तो फिर यहां ये होना चाहिए, वो रवैया जाना चाहिए, वो घटिया सोच जानी चाहिए, वो बड़ बोलापन जाना चाहिए, वो स्वार्थी आत्मकेंद्रितता जानी चाहिए, वो गुस्सा जाना चाहिए, वो क्षमा ना करना जाना चाहिए। मुझे पता नहीं ये क्या है, पर उससे जाना होगा। और अंत में हम यहां आते हैं। आमीन। हम कहलाते हैं सेंट, ना कि सेंटलेस। ओ तुम प्यारी सी सेंटलेस हो। नहीं, बाइबल हमें कहती है सेंट्स और प्रीस्ट, सर्वशक्तिमान परमेश्वर के योद्धा। खैर, अगर मुझे सेंटलेस से सेंट होना है तो क्या तुम मुझे बता सकती हो Joyce कि इसकी मुझे क्या कीमत चुकानी होगी? अगर मैं कहूं हाँ, क्या होगा अगर आप यहां से जा रहे हो, आप सचमुच निष्ठा से परमेश्वर से कहें ठीक है प्रभु। <laughs> मुझे असल में पता नहीं कि मैं किसके लिए हाँ कह रहा हूं, पर <laughs> ओह, क्या मुझ में हिम्मत है ये कहने की? मुझे अपनी छवि में ढालें, मुझे वो बनाए जो आप चाहते हैं। अगर मैं आपसे कुछ मांग रहा हूं जो आपकी इच्छा नहीं प्रभु, तो कृपया मुझे ये ना दें। आपकी इच्छा पूरी हो, मेरी नहीं। यदि आप ऐसा कहते हैं, एक बार आप ये कह लें, आपको वो वापस नहीं मिलता।
मेरा मतलब है परमेश्वर फाइनल कॉन्ट्रैक्ट वाले व्यक्ति हैं। तुम्हारे वचन, तुम्हारा बंधन, तुम्हें ये कहा, ये इसी तरह है। और वो काम से तंग आ जाते हैं और ओ उन्हें पसंद आएगा अगर वो बाकी सब पर भी काम कर सकें। पर अफसोस वो हम पर काम करते हैं और बहुत बार हम सोचते हैं क्या इस ब्रह्मांड में सब में खराबी है मेरे। मैं इतनी हताश हो गई थी कि जब मैं डेव से कहती क्या परमेश्वर तुमसे किसी किसी बात के लिए नहीं निपट रहे? उन्होंने कहा नहीं। और मैं जैसे क्या इस क्या इससे दुख होगा? क्या ये सुरक्षित होगा? खैर बताया मैंने कभी अभी तक एक आरामदेह गद्देदार क्रूस नहीं देखी। क्या होता अगर यीशु क्रूस पर गए होते और कहते ओ रुको रुको एक मिनट, मुझे कुछ गद्दे चाहिए। आप जानते हैं क्रूस का हमेशा मतलब होता है मृत्यु, पर इसका मतलब पुनरुत्थान भी है। हम जब क्रूस की तरफ देखते हैं तो क्या सोचते हैं? हम ये नहीं सोचते हैं कि यह आरामदेह जगह है। धन्यवाद और रविवार के लिए आपको शुक्रवार से गुजरना पड़ता है रविवार तक पहुंचने के लिए। आप शुक्रवार को बाईपास नहीं कर सकते और रविवार पा सकते। ये इस तरह काम नहीं करता। ये है सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। शुक्रवार को यीशु क्रूस पर लटके और दुख उठाया, पर रविवार को वो क्रूस खाली था। हालेलुया, वो भी जी उठे हैं। क्या हुआ उस अंतराल के दौरान शुक्रवार और रविवार के बीच? उन्होंने नर्क की चाबियां ली और मृत्यु की शैतान से। इसी मकसद के लिए परमेश्वर का पुत्र प्रकट हुआ था, उस दुष्ट की करनी समाप्त कर सके। उसे ये स्वयं के लिए करने की जरूरत नहीं थी, उसने हमारे लिए किया है। इसी मकसद के लिए परमेश्वर का पुत्र प्रकट हुआ ताकि मुझे एक सेंटलेस न बने रहना पड़े, ताकि मुझे आधे में रहना पड़े। पवित्र आत्मा क्यों आया? ताकि मुझे सामर्थ्य दे सके कि मैं परमेश्वर के साथ पूरी तरह जा सकूं। आपको हार मान लेने के लिए पवित्र आत्मा का सामर्थ्य नहीं चाहिए। कोई भी ये कर सकता है, पर हमें सामर्थ्य चाहिए परमेश्वर के साथ पूरी तरह जाने के लिए। मरना काफी पीड़ादायी होता है। पता है, मैं अपने एक उपदेश में कह सकती हूँ कि मुझे अपने सम्मान के लिए मरना पड़ा और सब तालियां बजाते हैं।
ये बहुत आत्मिक लगता है, बहुत ही गहरी आत्मिकता है। मैं अपने सम्मान के लिए मरी, पर वो नर्क में हजारों चक्कर लगाने जैसा था। उस मुकाम तक पहुंचने के लिए जहां मैं ज्यादा परवाह नहीं करती कि लोग क्या सोचते हैं अब या वे क्या कहते हैं। मैं परमेश्वर के पीछे चलूंगी और वो करूंगी जो वो कहते हैं, जिसका मतलब अगर ये भी हो कि इस धरती पर एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं जो मेरे पक्ष में हो, क्या ये पूरी तरह खत्म है? मैं आपको बताती हूं कि मनुष्य का भय इतना सताने वाला है, इतना कष्टदायी। ब्रेक्स पर पोते मारना बंद करो हर बार जब ये बेआराम हो। आप में से हर एक में कुछ है। इस कमरे में बैठे अधिकतर लोग सोच सकते हैं किसी बात को जो परमेश्वर कोशिश कर रहे हैं कि आप उसमें आगे बढ़ें और पूरी तरह आगे जाएं। और मैं आज आपको उत्साहित कर रही हूं कि आप ये करें। जब चलना कठिन हो ये कहें, मैं आज अनुशासन और दर्द सह सकती हूं बजाय कल पश्चाताप करने के। आमीन। ये ट्वीटेबल है। देखा, मुझे ये सब फैंसी शब्द पता है। ओके, अब मैं आज दोपहर आपसे बहुत व्यवहारिक बात करना चाहती हूँ इस स्वयं के प्रति मर जाने के बारे में, क्योंकि ये कहना प्यारा लगता है। मैं जाकर आपके लिए सभी शास्त्र वचन पढ़ सकती हूँ। खुद को देखना छोड़ दो, खुद को भूल जाओ, अपने सभी हित, अपनी क्रूस उठाओ और मेरे पीछे आओ। और हम सब इतना आत्मिक महसूस करते हैं। यदि आप परमेश्वर को हाँ करने वाले हैं और स्वयं को ना, फिर इसका मतलब है कि आपको दुख उठाना पड़ेगा, मानसिक रूप से तैयार होना पड़ेगा। अब मेरा कोई फायदा नहीं यहाँ खड़े होकर आपसे झूठ बोलने का और कहने का कृपया वेदी के सामने से गुजरो और मैं <laughs> अपना पवित्र हाथ आप सबके लिए ऊपर फिराऊं और तुम घर जाओगे और आजाद हो जाओगे। पर मेरा मानना है कि वो सत्य कि परमेश्वर ने कुछ शानदार क्रूस के उस पार रखा है आपके इंतजार में। या तो आप दर्द सह सकते हैं आगे जाने की, या आप उससे भी बदतर पीड़ा सह सकते हैं वहीं रुके रहने की अपने जीवन के बाकी दिन। और आप इसे ऐसे नहीं लगने देना चाहते जैसे ये कुछ न हो सिवाय दुख भरे जीवन के, क्योंकि ये नहीं है। हर बार जब आप इससे गुजरते हैं और दूसरी तरफ निकलते हैं, भाई ये जश्न होता है और आपने कुछ पीछे छोड़ दिया है जिसे शैतान अब आपके विजय में इस्तेमाल नहीं करेगा।
यह आज़ादी नहीं कि हर बार आपको गुस्सा आ जाए जब आपकी मर्जी न चले। आज़ादी है जब मैं चाहती हूँ कि डेव कुछ करे या ना करे और वो कहता है नहीं मैं ये करना नहीं चाहता, और मैं कह सकूँ ठीक है। पता है आज़ादी, यह आज़ादी है जब मुझे चार दिन तक नाराज रहना न पड़े और एक बहस शुरू कर दूं और पूरी परेशान हो जाऊं और ये अफसोस करूं, उस पर दोष लगाऊं, ये जैसे ठीक है। खैर तुम वहां कैसे पहुंची Joyce? मार कर, दर्द से। आप कहेंगे खैर क्या मतलब है तुम्हारा? खैर ये कुछ इस तरह से है। पता है ये ऐसे जब परमेश्वर ने मुझे चंगा करना शुरू किया, मैं होशियारी वाला रवैया न अपनाऊं और डेव से पलट कर बात न करूं हर बार। पता है अंतिम बात मेरी मानी जाए। हाँ खैर तुम्हें लगता है तुम सही हो पर मैं सही हूं। मेरा एक ही काम था कि अपना मुंह बंद रखूं। पता है मैं बस एक प्रेशर कुकर की तरह थी। मेरा मतलब है ऐसा था जब मुझे गुस्सा चढ़ता तो जैसे ये पूरा प्रेशर मेरे अंदर उत्पन्न हो जाता और ओ मेरे खुदा ये ठीक यहाँ होता। उफ, ये, ये ऐसे और पवित्र आत्मा अंदर जैसे, और डे वहां खड़े अपने चेहरे पर जैसे बेचारगी लिए। खैर अब ये होता है अगर मैं हाँ मैं ये प्रेशर निकाल चुकी हूं तो मुझे एक बार और जाना होगा उस पर्वत के इर्द गिर्द या एक सौ बार और। जब मैं अंत में उस मुकाम पर पहुंची जहां ये जैसे मेरी मदद करो प्रभु, मेरी मदद करो प्रभु, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। मुझे सचमुच याद है और मैं बढ़ा चढ़ाकर नहीं कह रही, मुझे याद है एक बार मैं अपने घर के हॉल से भागते हुए गई और खुद को बाथरूम में बंद कर ली और अपना चेहरा बाथ टॉवेल में छिपा लिया। मैं वो करती, मेरा मतलब मैं वापस जवाब देने को इतनी बेताब होती और मैं जानती थी परमेश्वर मुझसे कह रहे हैं पलट कर जवाब मत देना, मत देना, मत देना, मत देना। खैर जब मैं आगे बढ़कर उसे सह लेती तो उसमें से थोड़ा कुछ मर जाता, क्योंकि कोई चीज जिसे आप न खिलाएं वो मर जाती है।
और हर बार जब हम इसे करने लगते हैं, हम इसे खिलाते हैं। यही बाइबल का मतलब है जब हम कहते हैं स्वयं से इनकार करो। इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने नाखून नहीं कटवा सकते और आप पेडिक्योर नहीं करवा सकते और आप कुछ कानों की बालियां नहीं खरीद सकते और आपको एक बकवास जिंदगी नहीं जीनी होगी। स्वयं से इनकार करने का मतलब है कि यदि परमेश्वर कह रहे हैं कि अपने मुंह पर ताला लगाओ तो मुंह बंद रखो। अगर परमेश्वर आपसे कह रहे हैं कि वो बुरा रवैया हटाओ तो हटाओ। यदि परमेश्वर आपसे कह रहे हैं कि जाओ किसी से, तो जाओ, उससे क्षमा मांगो, बहस मत करो। हालेलुया। अपना मन कायम करो, उस कायम रखो। वो समय से पहले सभी बातों को सोच लेता है और अपना मन बना लेता है। मुझे बहुत पसंद है यह कुलुस्सियों तीन में अपना मन लगाओ, उसे लगाए रखो। मेरे पति बढ़िया हैं, इसे मन में तय कर लेते हैं। वो समय से पहले बातों को सोच लेते हैं और वो अपना इरादा तय कर लेते हैं। अंत में देव की इस वर्ष की शुरुआत में तबीयत ठीक नहीं थी। असल में वो काफ़ी ख़राब थे और वो हाइपर महसूस करते, वो असल में शांत नहीं रह पाते और सहज महसूस न करते और उनका ऐसा स्वभाव है कि प्रभु ही जानते हैं। हम नहीं चाहते कि इतने उत्तेजित रहें। बिल्कुल हमारे पास इस तरह का रवैया नहीं होना चाहिए। कम से कम छः महीने तक उन्हें कोई मीठा या चीनी खाने के लिए मना किया गया था। अब इसमें एक महीना हो गया है और परमेश्वर मेरे साक्षी है, मैं आपको सच बता रही हूँ, मैंने उन्हें कभी भी बड़बड़ाते हुए या बकवास करते हुए नहीं सुना है। नहीं मैं उन्हें बड़बड़ाते या शिकायत करते सुनती हूँ। मैं उनसे कहती हूँ तुम चीनी को मिस करते हो, तो वो कहते हैं नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल नहीं। उन्होंने कहा क्या फायदा अगर मैं इसे नहीं खा सकता, तो इसे मिस करने का क्या फायदा, मैं इसे खा नहीं सकता। पर Joyce, मैं जो महसूस करता हूं <laughs> उसे रोक नहीं सकता। पर आप देखें जो मैंने महसूस किया है। जब हमारा मन सही जगह ठहरता हो, बाकी का बस उसके पीछे हो जाता है। और इस तरह वो बहुत व्यवहारिक है। मैं चीनी नहीं खा सकता, या ऐसे जैसे मैं चीनी नहीं खाऊंगा। मैंने उससे कहा पता है क्योंकि हम बूढ़े हो रहे हैं और कई बातें वैसे काम नहीं करती जैसे पहले किया करती थी, हालांकि हम बढ़िया हैं। और मैंने उससे कहा तुम्हें इस बारे में कैसा महसूस होता है डेव, यदि तुम मुकाम पर पहुंचो जहां तुम गोल्फ न खेल सको? और उन्होंने कहा मैंने पहले ही अपने मन में ठान लिया है कि मैं वैसा करूंगा। खैर देखा, वो पहले से ही विजय पा चुके हैं। और हम में से ज्यादातर क्या करते हैं कि खुद को असफलता के लिए पेश करते हैं और गुस्से और अवसाद और उत्तेजना के लिए। अगर ये एक बार और होता है तो मैं फट जाऊंगा।
तो यदि आप बड़े होने वाले हैं परमेश्वर में और एक सेंट लिस्ट बनने से उभर जाएँगे और एक सेंट बनेंगे तो बेहतर है आप मन में में ये आसान नहीं होगा, इसका मुझे कुछ फायदा नहीं होगा। मैं वो बनूँगी जिस पर उन्हें नाज हो, मैं वो होंगी जो परमेश्वर के मुख पर मुस्कुराहट लाएगा। मैं असफलता और विजय के बीच आधे में नहीं रहूँगी, मैं पूरा रास्ता जाने वाली हूँ। चलिए भी आप चलिए। क्या कोई मेरे साथ उस उत्साह में आना चाहेगा? मैं परमेश्वर के साथ पूरी हद तक जाने वाली हूँ। पता ये जानकर बहुत खुशी होती है कि हमें वो जीवन जीने की जरूरत नहीं दास और विजय के आधे रास्ते में हो। हम असल में परमेश्वर का आदर करते हैं, संपूर्णता की ओर आगे जाते उनकी आत्मिक सिद्धता में। वो चाहते हैं कि हम वो सब बने जो हम बन सकते हैं। और चाहे आपके जीवन में कुछ भी हुआ हो, परमेश्वर बहाली के परमेश्वर हैं। वो आपको बहाल करना चाहते हैं और आपके जीवन में हर एक चीज़ को और भी बेहतर बनाना चाहते हैं जो विशेष मुद्दे या समस्या के बिना हो सकती थी। हम सचमुच आपकी मदद करना चाहते हैं इसे संदर्भ में, क्योंकि ये महत्वपूर्ण है कि आपको वो बहाली की उम्मीद मिले। मैं ये नहीं कह रही कि यह हमेशा रात भर में मिल जाता है, कई बार इसमें देर लगती है, उससे कहीं ज़्यादा जो हम चाहते हैं। पर खुश खबर यह है कि आप विजय की ओर जा रहे हैं और आपको और आधे रास्ते में कहीं पर भी रुकने की ज़रूरत नहीं है।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए कितने अहम हैं, इसका आपको अंदाजा नहीं। हम आपके आभारी हैं और हम धन्यवाद करते हैं अपने सब मित्रों और सहयोगियों का कि उन्होंने इस विश्वव्यापी सेवकाई को संभव बनाया। मिलकर हम भूखों को खिला रहे हैं, गरीबों को पहना रहे हैं और कई देशों में सुसमाचार पहुँचा रहे हैं। कृपया हमसे संपर्क करें या विजिट करें jmmindia.org पर। आज ही अपनी प्रार्थना के अनुरोध बताने के लिए, हमारे साधनों के बारे में और जानकारी और Joyce की सभाओं का शेड्यूल जानने के लिए और हमारे सहयोगी बन जाएँ दुनिया भर में मसीह का प्रेम बांटने के लिए।